मैंने सूखे के आपदा से बरबाद हुई फसल का इसू विडियो बनाया था जिसके बाद किसानों को मौज़ा मिला जिसके आज सभी किसान अपना जीवन या पन ठीक तरह से कर पा रहे हैं जीला कांकर बुलाक नरहरपूर से 15 किलोमीटर दूरी पर ग्राम हटका चारामा के 300 किसान कम बारिस या समय पर बारिस नहीं होने के कारण फसल नस्ट या रोपा नहीं लग पाया आपके कितना एकड जमीन है नग भग छे एकड जमीन है परिया तो इस अभी तो रोपा के लिए छोड़े थो पूरा ही छुट गया है कर मुसे कम नहीं तो दो एकड़ा इसी रोपा के लिए छोड़े थो तो उसमें जगा लगाए भी नहीं दान बाकि पर एक्षी बहुत होगा दूसको बीच के लिए रखें खाने के लिए कुछ भी नहीं बंचे लेकर तांसिल आपिस गये थे तांसिल दार से मिले उसके बाद आपके दुआरा साथ में कलेक्टेट में गये थे जिससे कलेक्टर महदय से प्रसनल तर उसे केबीन में जा कि अच्छा से ब अच्छा से अपना अपना निश्कर से निकाल की दिये थे उसके बाद दू- तीन दीन के बाद अच्छा से मोबाल में फिर बात कि जिससे कलेक्टर महदय नहीं रिपोर्ट के लिए दुबारा सरवे कराए भेजे राईली निकाले थे जीला इस्तर में, ब्लाक इस्तर में, और आवधन दिये थे, जंदर्शन में, जिसमें आप वीडियो ग्राफि किये थे, आपका इस समस्या में सम्मलित होकर आप किसानों का सयोग दिया, आपका इसमें भी बहुत बड़ा योगदान था, खुशी है, अब बहुत सब खुश ह तो देखा हमने कैसे सामुदाय परियास से सूखे के कारण बरबाद हुई फसल का जो मौजा सासन द्वारा नहीं मिला था वो मिल पाया मैं दिना गनवीर ग्राम हटकाचारामा बुलाक नरहरपूर जीला कांकेर चतिजगार इंडिया अनहट के लिए कि विदा बुलाक नुदार बुलाक झालक शवाल झालक परिया कजास्ट के लिए यहीं मिला का उलpecially कि तेखा ब्लेवीर यहीं मिल दिंगा सは। झाल झाल